आज हम बना रहे हैं Veg Lollipop. Veg Lollipop बनाने के लिए सारी सब्ज़ियाँ हम पहले चॉप कर लेंगे। हमने प्याज धुलकर बारीक बारीक कट कर लिया है। अब हम शिमला मिर्च कट करेंगे। शिमला मिर्च को भी हमने बीज से बीज उसका निकाल दिया है और हम इसको भी बारीक बारीक कट कर लेंगे। शिमला मिर्च भी कट कर लिया है मैंने। अब हम गाजर लिया है मैंने, गाजर को भी बारीक बारीक कट कर लेंगे। जितना बारीक हो सके आप इसको बारीक बारीक चॉप कीजिए। गाजर भी हमारी कट हो गई है। अब हम बीन्स, हमने बीन्स लिया है, आप चाहें तो आप मटर भी ऐड कर सकते हैं इसमें। बीन्स को भी हमने चॉप करके प्लेट में रख दिया है। अब हम हरी धनिया कट कर लेते हैं और उसके बाद हरी मिर्च हरी मिर्च को भी बारीक बारीक कट कर लिया है मैंने। टमाटर हमने धुल के साफ़ करके ले लिया था, टमाटर भी कट कर लिया है। सारी सब्ज़ियाँ हमारी चॉप हो गई हैं। अब इसके बाद हम इन सब सब्जियों को बाउल में मैंने तीन आलू लिए थे, वो मैंने मैश करके रखे हुए थे। उसमें हमने ब्रेड क्रम्स डाला है, एक चम्मच सूजी, नमक, काली मिर्च पाउडर, गरम मसाला, जीरा पाउडर, हल्दी और उसके बाद इसमें हम सारी सब्ज़ियाँ ऐड कर देंगे। ऐड करके अच्छे से उस मिक्स कर लेंगे इस सब चीज़ों को एक साथ। मिक्स करके जब इसकी अच्छे से बैंडिंग होने लगे तब हम छोटे छोटे बॉल्स बना लेंगे। शेप आप अपने अकॉर्डिंग दे सकते हैं। मैंने इसको बॉल्स बनाए हैं छोटे छोटे बॉल्स हमने बना लिए हैं। सारे बॉल्स हम एक एक करके बना के रख लेंगे। दो चम्मच मैदा लिया है। मैदे का हमने घोल बनाया है बॉल में। मैदे के घोल में डिप करते हुए बॉल्स हम ब्रेड क्रम्स ऊपर से ब्रेड क्रम्स की कोटिंग करेंगे। ब्रेड क्रम्स को भी हमने ऊपर से कोट कर लिया है। इसी तरीके से सारे बॉल्स मैं एक बार मैदे में डिप करके फिर ब्रेड क्रम्स से इसकी कोटिंग करूँगी। एक एक करके मैं सारा इसी तरीके से बना के रख लूँगी। अब कढ़ाई लिया है मैंने, कढ़ाई में तेल डाल दिया है, तेल गरम हो गया है। अब एक एक बॉल्स इसमें डाल के मैं फ्राई करूँगी। बॉल्स हमारे जब तक फ्राई हो रहे हैं तब तक आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। अगर आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगती हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए लोगों को। ये हमारे बॉल्स रेडी हो गए हैं। अब हम इसको निकाल लेते हैं। अब हम इसकी प्लेटिंग करते हैं। एक सॉस हमने बनाया है मेयोनीज और टोमेटो केचप को मिलाकर। आप मायो सॉस के साथ में जो है इसको ट्राई कीजिए, बहुत ही टेस्टी लगती है।